वाह रे सुशासन सरकार, विश्वास नहीं हो रहा कि ये उसी बिहार की तस्वीर है जहां के मुखिया, जहां के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार राज्य में क्राइम कम होने का दावा करते नजर आते हैं। बिहार के सीवान में इस लूट की घटना ने कई तरह के सवाल पैदा कर दिए हैं। इस वीडियो में साफ दिख रहा है कि कैसे पिस्तौल के दम पर कुछ लुटेरों ने दिन दहाड़े एक ज्वेलरी की दुकान से लाखों का माल लूट लिया। बता दें कि ये वीडियो खुद पीड़ित दुकानदार के किसी साथी ने अपने मोबाइल के कैमरे पर रिकॉर्ड किया है। सीवान के रघुनाथपुर के इलाके का ये वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। यहां बाइक से आए पिस्टल के साथ गुंडों ने दिन दहाड़े लाखों का माल बोरे में कस लिया। इस दौरान एक लुटेरा लगातार पिस्टल दिखाकर लोगों को डरा रहा। एक बार फिर आप इस वीडियो को देखिए, देखिए कैसे ये लुटेरे लोगों को डराकर पैसा चोरी कर रहे हैं। घटना के संबंध में मिली जानकारी के अनुसार शुक्रवार की दोपहर को सीवान के रघुनाथपुर थाना से करीब 50 मीटर की दूरी पर ज्योति अलंकार ज्वेलर्स के संचालक नर्मदेश्वर सोनी अपने दुकान में ग्राहकों को ज्वेलरी का सामान दिखा रहे थे। तभी हथियार से लैस होकर 3 बाइक पर सवार होकर 6 लोग नकाब पहने आए और सोने के व्यवसायी सोनी के कनपटी पर पिस्टल सताकर तिजोरी और दुकान में रखे जेवर लूटने लगे। वही अपराधी उनसे कैश काउंटर की चाबी मांगने लगे, जिसका विरोध करने पर अपराधियों ने स्वर्ण व्यवसायी सोनी को थप्पड़ मारा। इसके बाद अपराधी बोरे में भरकर जेवर और 60,000 रुपए कैश सहित 50 लाख रुपए का सामान लेकर फरार हो गए। स्थानीय लोगों का आरोप है कि उन्होंने जब पुलिस को बताया तो राघोपुर थाने में मौजूद पुलिस ने भी ये कहकर टाल दिया कि चलो आते हैं, पर वे आए नहीं। इस पूरी घटना के बाद पहुंची पुलिस मामले के संबंध में छानबीन करने में जुट गई है और अब मामले की छानबीन ठीक से होती है या नहीं और दुकानदार को इंसाफ मिलता है या नहीं, ये तो वक्त ही बताएगा। पर बिहार पुलिस का ये रवैया बहुत सारे सवाल पैदा करता है। ये थी सीवान से चंदन कुमार की रिपोर्ट। बिहार की खबरों के लिए देखते रहिए bihar tak. Bihar tak आप देख रहे हैं बिल्कुल नए रूप नए अंदाज में। तो bihar tak का यह नया लुक आपको कैसा लगा हमें जरूर बताएं।